हाव रो फीक्स oneplus 7T pro can't change lock screen clock problem नमस्कार दोस्तों सब्गर अब सभी का तेकर आज योट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियों पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है lock screen clock problem यहापे solve कैसे कर सकते हैं तो दोस्तों हमें बहुत सारे लोगों ने यहां पर बताए कि उनको जो है oneplus के device में एक problem आ रहा है कि उनका जो lock screen का clock होते हैं वो change नहीं कर पा रहा है ठीक है तो अगर आपको वह ऐसा लगता है अगर आपके फोन पे ऐसा ही है ठीक है और आपने अभी तक कोशिश नहीं किया है लोग को चेंज करने के लिए तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं यहां पर दोस्तों लोग के रिगार्डिंग में आपको कुछ जो है बते बताने वाला हो जो कि दोस्तों आप यहां पर जानिए ठीक है problem को कैसे fix किया जा सकते है वह सब आपको जानने को इस वीडियो पर मिल जाएगा तो वीडियो के सारा अंतक बने रही है सारे साथ दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकुन को क्लिक करें अगर आप ऑनलाइन पैसा कामाना चाहते तो वीडियो डिस्क्रिप्शिन पर उसका जो लिंक है आपको मिल जाएगा ठीक है तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो जहां तक लोग स्क्रीन क्लोग के बारे में हम बात कर रहे हैं उसके लिए दोस्तों सेटिंग पर अगर जाके चेक करते हैं लोग स्क्रीन क पर पासकोट लागाना है उसके बाद फिंगरप्रिंट अनलोग फेस अनलोग स्मार्ट अनलोग ठीक है तो यह सब दोस्तों सेटिंग आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं लेकिन यहाँ पर कई भी यह ऑप्शन दिया हुआ नहीं है कि लोग स्क्रीन का जो क्लॉक है उ उसके उपर में आपको एक फ्यूचर दिया हुआ है जो कि बहुत ही अच्छे है वान प्लास के मोबाइल पर वह दोस्तों एम्बेंट डिस्प्ले ओल्वेस ओन डिस्प्ले क्लॉक आपको मिल जाएगा तो उसी के वज़े से ठीक है तो उसी के वज़े से दोस्तों आपको ये एक option नहीं दिया है pon-plus के mobile गफिवस कि दोस्तों बहुत सारे मोबाइल पर मैंने देखा है बहुत सारे फॉन on यूज करके देखा है लेकिन किसी mobile पर भी ओल्वाइस on display का सेटिंग बहुत ही कम है ठीक है बहुत सारे डिवाइस में न्यों होते हैं लेकिन वान प्लास के डिवाइस में वह चीज है उसके वज़े से का क्लोक आप्शेन डिया हुआ नहीं है क्योंकि डिस्प्लै के अंदर पर आप जाएं सिर्फ आपके singular कर सकते हैं अब सेड़ कर सकते हैं ठीक है उसके बाद आए दोस्तों आपके तो माईजेशन यह दोस्तों क्लोक ओन एंबेन डिस्प्ले यानि कि यह सिर्फ आपके लॉक स्क्रीन पर ही शोगा अभी यहाप देखे क्लोक का जो यहाँ पर डिजाइन वह काफी सारे हैं पहला व 11 12 13 13 पर तो दोस्तों 9 है ठीक है लेकिन 12 नंबर तो आपको यहाँ पर analog का बहुत सारे options जो है मिल जाते है clock का तो यह feature दोस्तों बहुत ही कमाल का है ठीक है और यह feature जो है आपके oneplus के mobile पे clock जो है लोक स्क्रीन पे वह आप चेंज नहीं कर सकते लेकिन लोक स्क्रीन पे आपको ambient display मिल रहा है तो उसके वज़़ा से आप चेंज कर सकते लोक स्क्रीन के clock को क्योंकि दोस्तों जब भी आप अपने कर सकते लोक स्क्रीन पे तो आज के लिए दोस्तों बस इतने उम्मिद करते हैं आपको यह वीडियो पसे नहीं होगा थेंक्स राचिंग